Hi, welcome to V R Learners. हम आपके लिए ऑनलाइन ट्यूशन शुरू कर रहे हैं जिसमें क्लास टेन मैथ्स के सारे चैप्टर्स डेली अपलोड करेंगे। रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल बटन दबाएं। मोरओवर हर वीडियो के एंड में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस होंगे जिनका कमेंट में रिप्लाई जरूर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की class. We are doing the chapter of triangles. हम अभी NCERT की एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट फाइव सॉल्व कर रहे हैं। Now let's see question number seven. देखिए इस क्वेश्चन में हमें Rhombus और उसके डायगोनल्स के बारे में है, तो आइए पहले इसको हम रिकैप कर लेते हैं और उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। Rhombus, देखिए हम सब जानते हैं कि हम स्क्वायर किसको कहते हैं। ये जो फिगर हम देख रहे हैं this is a square. Square एक पॉलीगॉन होता है। पॉलीगॉन हम किसको कहते हैं? पॉलीगॉन एक क्लोज्ड फिगर होता है which is bounded by line segments. एक ऐसा बंद फिगर जो सिर्फ लाइन सेगमेंट्स का बना हुआ हो। अब सिंस ये पॉलीगॉन जो है, ये जो बंद फिगर है, क्लोज फिगर, ये फोर लाइन सेगमेंट्स का बना हुआ है, सो ऐसे पॉलीगॉन को हम क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। सो स्क्वायर क्या हुआ? Square is a type of quadrilateral जिसमें इसके जो चारों साइड्स होते हैं वो इक्वल लेंथ की होती है। जैसे कि आप देख सकते हो साइड्स का मेजरमेंट लिखा हुआ है, ये चारों साइड्स बराबर है। मोरओवर स्क्वायर में जो ऑपोजिट साइड्स होते हैं वो पैरेलल टू ईच अदर होती है। जैसे कि आप देख सकते हो ए बी और सी डी ये पैरेलल टू ईच अदर है। मोरओवर ए डी और बी सी ये भी देखिए, ये भी पैरेलल टू ईच अदर है। अब देखिए हम जानते हैं पैरेलल बताने के लिए हम फेदर मार्क्स का यूज करते हैं। ए बी और सी डी को पैरेलल बताने के लिए मैंने एक एक फेदर मार्क यूज किया है। वैसे ही ए डी और बी सी को पैरेलल बताने के लिए मैंने यहाँ दो दो फेदर मार्क्स यूज किए हैं। मोरओवर स्क्वायर में इसका ईच इंटरनल एंगल हम जानते हैं नाइंटी डिग्री का होता है। इसका मतलब हो गया कि स्क्वायर के जो चारों इंटरनल एंगल्स होंगे वो बराबर होंगे, इक्वल मेजरमेंट्स के होंगे। अब देखिए हम यहाँ डिफरेंट स्क्वायर्स देख रहे हैं, राइट। ये तो बात हो गई स्क्वायर की। अब Rhombus क्या होता है? तो देखिए this is rhombus, ये भी एक क्वाड्रिलेटरल है। ये देखिए ये भी bounded by four line segments है। जैसे स्क्वायर फोर लाइन सेगमेंट्स का बना हुआ होता है, क्वाड्रिलेटरल है, वैसे ही Rhombus भी एक टाइप ऑफ क्वाड्रिलेटरल है जो फोर साइड्स का बना हुआ होता है। मोरओवर यहाँ स्क्वायर की तरह ही Rhombus में भी इसके जो चारों साइड्स का मेजरमेंट बराबर होता है। स्क्वायर की तरह ही Rhombus में भी इसके जो ऑपोजिट साइड्स होते हैं वो पैरेलल टू ईच अदर होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ए बी और सी डी ये अभी भी पैरेलल टू ईच अदर है और ए डी और बी सी ये भी यहाँ पैरेलल टू ईच अदर है। अब स्क्वायर और Rhombus में डिफरेंस क्या है वो देख लीजिए। देखिए स्क्वायर में ईच इंटरनल एंगल जो होता है वो नाइंटी डिग्रीज का होता है, इसीलिए इसके चारों जो एंगल्स हैं वो बराबर होते हैं। ये केस Rhombus में नहीं होता है। आप देख लीजिए Rhombus के इंटरनल एंगल्स डिफरेंट है। So this is the difference between square and rhombus.
अब मान लीजिए मैं आपको डिफरेंट Rhombus दिखा रही हूँ, ये अलग अलग Rhombus मैं आपको दिखा रही हूँ। ये Rhombus है। अब आइए हम Rhombus के डायगोनल्स देख लेते हैं। जैसे कि इस Rhombus में आप देखिए ए सी और बी डी इसके डायगोनल्स हैं। आप देख सकते हो ये दोनों डायगोनल्स ईच अदर को इंटरसेक्ट कर रहा है at point O, so point O इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। तो देखिए जिस पॉइंट पर Rhombus के डायगोनल्स जो ईच अदर को इंटरसेक्ट करते हैं वहीं ये एक दूसरे को बाइसेक्ट भी करते हैं। इसका मतलब हो गया कि ये ईच अदर को डिवाइड करते हैं इंटू टू इक्वल पार्ट्स। अब देखिए ये जो डायगोनल है ए सी, ये इसके जो दूसरा डायगोनल है that is B D, उसको into two equal parts divide कर रहा है। आप देख सकते हो ओ बी और ओ डी का मेजरमेंट बराबर है। सिमिलरली ये जो दूसरा डायगोनल है बी डी, ये ए सी को डिवाइड कर रहा है, that is bisect कर रहा है इंटू टू इक्वल पार्ट्स। तो आप देखिए ओ ए और ओ सी का मेजरमेंट बराबर है और ये Rhombus की प्रॉपर्टी है। अब देखिए अलग अलग Rhombus मैं आपको दिखा रही हूँ, तो आप इसमें हर केस में देख सकते हो कि इसके जो डायगोनल्स हैं ये ईच अदर को बाइसेक्ट कर रहे हैं, that is divide कर रहे हैं into two equal parts. Moreover आप यहाँ देखिएगा कि जहां ये दोनों डायगोनल्स ईच अदर को इंटरसेक्ट कर रहा है वहां देखिए ये एक एंगल फॉर्म कर रहा है, that is ये दोनों डायगोनल्स ईच अदर को जहां बाइसेक्ट करते हैं वो नब्बे डिग्रीज पर बाइसेक्ट करते हैं। इसका मतलब ये दोनों जो डायगोनल्स हैं ये ईच अदर को परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करते हैं। तो इसको यदि मैं एक सेंटेंस में ये दोनों प्रॉपर्टीज बोलूं तो ये ऐसा हो जाएगा कि Rhombus के जो डायगोनल्स हैं ये बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर को परपेंडिकुलरली। तो आइए अभी तक हमने जितना Rhombus के बारे में देखा है, आइए इसको हम समराइज करके देखते हैं। देखिए Rhombus एक पॉलीगॉन है, ये वो पॉलीगॉन है that is since इसमें फोर साइड्स है सो ये क्वाड्रिलेटरल है। तो Rhombus एक क्वाड्रिलेटरल है और ये वो क्वाड्रिलेटरल है जिसमें जो फोर इसके जो चारों जो साइड्स हैं वो बराबर होते हैं। मोरओवर यहाँ जो ऑपोजिट जो साइड्स होते हैं, यहाँ देखिए टू पेयर्स ऑफ जो ऑपोजिट साइड्स हैं ये पैरेलल टू ईच अदर है। जैसे कि ये दोनों पैरेलल टू ईच अदर है, मोरओवर ये दोनों साइड्स जो ऑपोजिट साइड्स है ये भी पैरेलल टू ईच अदर है। यहाँ देखिए जो ऑपोजिट एंगल्स हैं वो बराबर है, जैसे एंगल ए और एंगल सी ये इक्वल है और एंगल बी और एंगल डी ये यहाँ इक्वल है।
देखिए Rhombus के जो डायगोनल्स होते हैं वो बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर को, that means divide करते हैं ईच अदर को इनटू टू इक्वल पार्ट्स। जैसे कि बी डी हम देख सकते हैं, ए सी जो डायगोनल है इसको into two equal parts divide कर रहा है। सिमिलरली ए सी डिवाइड कर रहा है जो दूसरा डायगोनल है बी डी को into two equal parts. Moreover ये जो बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर को, ये एट नाइंटी डिग्रीज पर ईच अदर को बाइसेक्ट करते हैं। मोर ओवर जो ईच डायगोनल होता है ये बाइसेक्ट करता है a pair of opposite angles. ये देखिए ये डायगोनल हमारा हो गया यहाँ ए सी, तो ये जो ऑपोजिट एंगल्स है that is angle A और एंगल सी, इनको बाइसेक्ट करेगा, that means divide करेगा इनटू टू इक्वल पार्ट्स। जैसे कि एंगल ए को ये डिवाइड कर रहा है into two equal parts, similarly angle C को भी ये into two equal parts divide करेगा। सिमिलरली यहाँ देख सकते हैं बी डी भी यहाँ जो डायगोनल है ये इसके जो दो तरफ के जो एंगल्स हैं that is opposite angles, angle B और डी। देखिए बी को ये डिवाइड कर रहा है into two equal parts, similarly angle D को भी ये डिवाइड कर रहा है इनटू टू इक्वल पार्ट्स। अब यहाँ कुछ पॉइंट्स हैं नोट करने के लिए। तो इसका पहला पॉइंट है Rhombus का कि यहाँ जो ऑल फोर साइड्स होते हैं वो congruent होते हैं। congruent का मतलब क्या होता है? इक्वल होते हैं, जो चारों साइड्स वहां इक्वल होते हैं। और मोरओवर यहाँ जो both pair of opposite sides जो होते हैं वो पैरेलल टू ईच अदर होते हैं, और जो ऑपोजिट एंगल्स होते हैं Rhombus में वो इक्वल होते हैं। और जो डायगोनल्स होते हैं वो बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर को at right angles, that is ninety degrees पर बाइसेक्ट करते हैं। और देखिए जो डायगोनल्स होते हैं ये परपेंडिकुलर होते हैं ईच अदर को, क्योंकि देखिए ये नाइंटी डिग्रीज पर होते हैं इसीलिए ये diagonals perpendicular to each other होते हैं। और ईच डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं a pair of opposite angles. हमने देखा था जो डायगोनल्स हैं ऑपोजिट एंगल्स को डिवाइड करते हैं इनटू टू इक्वल एंगल्स में। अब आप इसको नोट डाउन कर सकते हो।
आइए अब देखते हैं आज के सवाल। आप जल्दी से कमेंट में इनके रिप्लाई करें। मोरओवर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल बटन दबाएं सो that आपको हमारे वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। सो आज के लिए यहीं तक। See you in the next class. Thank you.